आप सभी का दिल से स्वागत है मेरे चैनल पर तो आज का टॉपिक है वो बहुत जादा इंपोर्टेंट टॉपिक है वो भी लेडीज के लिए क्योंकि आजकल सावन चल रहा है और सावन में एक ऐसी चीज होती है जो कि बहुत मतलब जोर शोर से मनाई जाती है वो है हरियाली तीज जी हाँ हरियाली तीज मैंने सुचा सावन चल रहा है तो हरियाली तीज का भी एक मतलब बनाया जाये क्योंकि हरियाली तीज का नाम सुनके मैं खुद पर्利वड़ी खुश हो osten हो जो इसका वरत रखते हैं जो विधिविदान से करते हैं वो तो मतलब बहुत वेड् तो इसा नहीं है कि सब लोग हरियाली तीज का उवरत रखते हैं या फिर कुछ भी पहले स्टार्ट करते हैं कि हरियाली तीज कब है तो ये सावन चल रहा है हरियाली तीज है 3 अगस्त्थ और Saturday है उस दिन, तीन अगस्त को है हरियाली तीज, तो हरियाली तीज के दिन बहुत सारे लेडीज हैं, जो उबरत रखती हैं, और बिल्कुल मतलब जैसे करवा चौत के उसमें होता है, कि बिल्कुल सजना, सवरना, बिल्कुल वही होता है, पर इसमें थोड़ा ड़िफ्रें तो इसमें ग्रीन कलर का ज्यादा वो रहता है, क्रेज, तो ग्रीन कलर मोसली हर चीजों में यूज किया जाता है, हरी रंकी सारी, हरी रंकी चूड़ी, चूड़ियां तो बहुत इंपोर्टेंट होती है हरे रंकी, तो सावन में तो वैसे मैं एक दो पहले ही डाल लेती हू मुहरे रंग की चूड़ी क्योंकि ज्यादा डालती हूं तो फिर छोटा है मेरा बच्चा तो इसको थोड़ी दिकत होती है सोने में तो पर ऐसा होता है तीज के दिन तो मतलब नई चूड़ी मैं लेती हूं स्पेशल ग्रीन कलर की और फिर वहीं से पूरे हाथ भर भर के आती हूं क्योंकि मुझे खुदी बहुत अच्छा लगता है भरे भरी चूड़ी पायल सब कुछ पहनना पर जब बच्चे छोटा होता है तो थोड़ा अपने शौप को भी कम करना पड़ता है क्योंकि उसको डि वाच ओठ पर जो सारी खीज़े की जाती है नहीं चूड़ी आं नय कपड़ के सब कुछ तो वैसे हम तो हड़ी तीज में हम एक दिन पहले ही में लगवा लेंगे क्योंकि दिन में तो नहीं पॉस्पॉल हो पाता है तो एक दिन पहले महन लगवा लेंगे फिर नेक्स दे वर्दान मिलता है तब तो बहुत मतलब करना तो अच्छा लगता ही है सब लेडीज को तो हम लोग क्या करते हैं महंदी लगा लेते हैं चूड़ी लगा लेते हैं मतलब ग्रीन कलर में पूरा तयार हो जाते हैं और फिर जूला लगाते हैं जिन जूला लगाके लेडी जूला जूलती हैं, जो कि सबसे इंपोर्टेंट माना चाता है इसमें कि जूला लगाया और जूल लिये, तो हमारे में तो इतना ही करते हैं, बाकी जो लेडी जूला रखते हैं हमको तो पूरे विधी विदाहन से सु हारा रंग शुब माना जाता है हरियाली तीज में तो वैसे ही तीन तारिक को भी हरियाली तीज आ रही है तो हमारा पूरा ये है कि हम कुछ नो कुछ करें इसमें लेडिज मिलके क्योंकि बहुत अचा रखता है जब सारी लेडिज मिलकर फंक्शन करती है और ऐसा नियकि है कि अगर और वरत अपनी इपनी सबी इच्छ है अगर आप रखना चाहते हैं तो व्रत रखने में कोई डिक्काट नीं बाइस नहीं किया है तो आगे भी नहीं कर सकता है से पिलकुल नहीं है अगर आपने अभी तक नहीं किया है नहीं मनाया है या पिर आप नए-नए हो तो आप ज़रूर करके देखना मतलब हर्याली तीछ के दिन ग्रीन कलर की सारी चूडियां पहनना मेहंदी लजाना बहुत अच्छा लगता है आपकी वो तो आपके उपर है आपको फास रखना है या नहीं रखना है पर जो जो फास रखता है वो अपने जैसे सुहागन लेडिस के लिए चाहे सास हो चाहे ज बेठानी हों देवरानी हों उनके लिए भी सारी सुहाग की चीज़े निकलते हैं निकालते हैं जैसे कि घ्रीन सुप साडी हो गया ग्रीन नेल पेंट ग्रीन चूडियां सबसे बैस्ट है महंदी बिंदी सब कुछ जो भी सिंदूर रहता है बिच्वा आप देना चाहो तो मतलब जो भी सुहाग से रिलेटेड समान होता है वो हम अगर किसी सुहागन को दे तो बहुत अच्छा शूब माना जाता है हमारे लिए बहुत अच्छा होता है मैंने सुना है जितनी सुहाग की चीज़े हम दूसरों को देते हैं तो उससे हमारे लिए भी बहुत अच्छा हो जिसकी जैसे इच्छा है अपनी इच्छा भी डिपेंड रपता है तो इस दिन को ज़रूर मनाईएगा जूला लीजिएगा मदे कीजिएगा और ग्रीन कलर तैयार कर लीजिए अभी तो तीन तारीक बहुत दूर है और जिस ने तैयारी नहीं किया तैयारी स्टार्ट कर तो ठीक है पर गाईज मैं इसको यहीं पर एंड करती हूँ आए होप आपको यह व्लॉग अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और हरी आली तीच की आपको एडवांस में बहुत-बहुत बदाई बाई बाई